मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किए गए Neeraj Chopra, शिखर धवन को मिला अर्जुन अवार्ड। इस साल कुल 12 खिलाड़ियों को खेल रत्न अवार्ड से किया गया सम्मानित, 35 खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड से किया गया सम्मानित। मणिपुर में असम रायफल के काफिले पर हमला, 5 जवान शहीद, कमांडिंग अधिकारी की पत्नी और बेटे की भी मौत, अभी तक किसी उग्रवादी संगठन ने नहीं ली है हमले की जिम्मेदारी। दिल्ली में वायु प्रदूषण को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को लगाई फटकार, कहा दिल्ली की हवा सुधारने के लिए तत्काल कुछ किया जाए, जरूरत हो तो लॉकडाउन या कुछ और सोचे। त्रिपुरा हिंसा के विरोध में महाराष्ट्र के 5 जिलों में निकाली गई रैलियों में पथराव की घटना, मामले में 10 लोगों को पुलिस ने किया गिरफ्तार, अमरावती में धारा 144 लागू। आजमगढ़ में गृहमंत्री अमित शाह ने स्टेट यूनिवर्सिटी का किया शिलान्यास, कहा सपा शासनकाल में आजमगढ़ की पहचान कट्टरता के तौर पर की जाती थी, अब जिले का नाम शिक्षा के लिए जाना जाएगा। अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन में बोले अमित शाह, हिंदी सभी स्थानीय भाषाओं की है सहेली, हिंदी और हमारी सभी स्थानीय भाषाओं के बीच कोई अंतर्विरोध नहीं, बच्चों से मातृभाषा में बात करें, इसमें शर्म महसूस करने की जरूरत नहीं। आजादी वाले बयान पर कंगना रनौत ने दिया चैलेंज, बोली मुझे बता दो कि 1947 में कौन सा युद्ध हुआ था तो मैं लौटा दूंगी पद्मश्री। गोरखपुर में अखिलेश यादव की जनसभा, बीजेपी पर साधा निशाना, कहा सरकार बनेगी तो मां बहनों का भी होगा सम्मान, बाबा जी के क्षेत्र में होगा बदलाव, बोले बीजेपी का सफाया होना निश्चित। कानपुर में जीका वायरस की दहशत जारी, आज 13 नए मरीज मिले, अब तक 121 लोग मिले हैं पॉजिटिव। 23 अक्टूबर को सामने आया था जीका वायरस का पहला मामला। झांसी में हिंदू जागरण मंच और राष्ट्रभक्त संगठन के कार्यकर्ताओं ने राशिद अलवी और सलमान खुर्शीद का पुतला फूका, प्रशासन से की दोनों के विरुद्ध मुकदमा दर्ज करने की मांग। प्रदर्शन के दौरान राशिद अलवी और सलमान खुर्शीद मुर्दाबाद के लगाए गए नारे। इसी के साथ इस वक्त की टॉप 10 खबरों में बस इतना ही। देश और दुनिया की बाकी तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें India Public Khabar के यूट्यूब चैनल को, वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।